नमस्कार, मैं doctor Navdeep Singh Bains, associate professor botany, Dungar college, Bikaner, Rajasthan. आज इस प्रेजेंटेशन में मैं आपको टूल्स ऑफ जेनेटिक इंजीनियरिंग के तत्वाधान में जो फर्स्ट जो इसका चैप्टर है PCR, polymerase chain reaction, इसके बारे में मैं आपसे कुछ चर्चा करूंगा।
PCR वास्तव में क्या है कि PCR जिसे हम polymerase chain reaction भी बोलते हैं, ये एक टेक्निक है जो कि आणविक जीव विज्ञान मॉलिक्यूलर बायोलॉजी के अंदर इसको काम में लिया जाता है। इसमें किसी भी एक डीएनए की जो सिंगल कॉपी है उसको बहुत से या उसके डीएनए के कोई सेगमेंट है, टुकड़ा है, उसको एम्पलीफाई किया जाता है, उसकी संख्या को बढ़ाया जाता है और इससे हजारों और लाखों अरबों कॉपियां इससे डीएनए की जो उस पर्टिकुलर सीक्वेंस है उसकी तैयार की जा सकती हैं बहुत थोड़े से समय के अंदर ही, हार्डली तीन या चार घंटे के अंदर। PCR जो ये एक मॉलिक्यूलर टेक्नोलॉजी है जिसको ये एम लेकर के बनाया गया है जिससे हम डीएनए की हजारों या लाखों कॉपीज हम तैयार कर सकें। इसे सबसे पहले उन्नीस सौ तिरासी में, 1983 में एक कैरी मुलिस जो एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने इसको सबसे पहले इसको डेवलप किया। It is very common and often indispensable technique. इसका मतलब यह है कि ये एक आजकल बहुत ही परम आवश्यक टेक्निक है, तकनीक है, जिसे हम मेडिकल या जीव विज्ञान की किसी रिसर्च लैब में बहुत से अनुपयोग अनुपयोगों के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है। और इसमें जैसे this include diagnosis of infectious disease, कुछ जो संक्रामक बीमारियां हैं उससे, और डीएनए की जो सीक्वेंसिंग है या डीएनए से संबंधित जो फाइलोजेनी है, मतलब अनुवांशिकी या किसी की हमें आइडेंटिटी वगैरह अगर देखनी है तो उसमें भी ये टेक्निक बहुत काम में आती है। इसीलिए उन्नीस सौ तिरानवे में मुलिस को केमिस्ट्री के अंदर, रसायन विज्ञान के अंदर नोबेल प्राइज भी इनको मिला था। इनके साथ एक वैज्ञानिक और थे माइकल स्मिथ, इन दोनों को जो है PCR के इस काम के लिए उन्नीस सौ तिरानवे में नोबेल प्राइज। शॉर्ट हिस्ट्री की अगर PCR की बात करें तो 1983 में सबसे पहले कैरी मुलिस जो है उन्होंने डेवलप किया। उन्नीस सौ पिचासी में सीट्रस कॉरपोरेशन एक प्राइवेट कंपनी थी जिसका सबसे पहला पब्लिकेशन है, इनका सबसे पहला पेपर पब्लिश हुआ था उन्नीस सौ पिचासी के अंदर विज्ञान के अंदर। उन्नीस सौ छियासी में जो टैक पॉलीमरेज है टेक पॉलीमरेज एंजाइम वास्तव में एक बहुत गर्म स्थानों पर उगने वाला डेवलप होने वाला जो बैक्टीरिया है थर्मस एक्वेटिकस, उससे इस एंजाइम को प्योरीफाई किया गया, जिसका हम PCR में बहुत ज़्यादा उपयोग करते हैं, क्योंकि PCR में अत्यधिक टेम्परेचर का यूज़ किया जाता है और उस टेम्परेचर पर सामान्य एंजाइम्स काम नहीं करते, तो वहाँ टेक पॉलीमरेज जैसे थर्मोफिलिक जो एंजाइम्स हैं वो ये काम करते हैं। तो ये 1986 में इसकी खोज की गई थी और इसको प्यूरिफाई किया गया था। 1988 में पार्किन एल्मर जो कंपनी है उन्होंने सबसे पहले automated thermal cycler, automated thermal cycler का मतलब PCR को थर्मल साइक्लर भी बोलते हैं, इन्होंने सबसे पहले 1988 में मशीन का आविष्कार किया था जिसे थर्मल साइक्लर कहते हैं, जिस मशीन जिस मशीन को आजकल बड़े पॉपुलरली जो है PCR मशीन भी कहा जाता है। और उन्नीस सौ नवासी में, 1989 में, 1989 का जो साल है उसको विज्ञान ने जो है डिक्लेयर किया टेक पॉलीमरेज, मतलब उस टेक पॉलीमरेज एंजाइम को मॉलिक्यूल ऑफ the year के नाम से नवाजा गया, क्योंकि उस समय इसकी बड़ी धूम मची थी टेक पॉलीमरेज की। तो इसे 1989 को पूरे वर्ष को उसको समर्पित किया गया था टेक पॉलीमरेज को। 1990 में amplification and detection of specific DNA sequence using a fluorescent DNA binding dye, laying the foundation for future real time और काइनेटिक PCR. रियल टाइम या जो काइनेटिक PCR है इसकी जो बुनियाद है वो 1990 में एक फ्लोरोसेंट डीएनए बाइंडिंग डाई, मतलब चमकने वाली जो एक अभिरंजन था डीएनए के जो बाइंडिंग को जो अभिरंजन अभिरंजन करता है, चमकता है, मतलब जिसको हम डिटेक्ट, जिससे हम उसकी सीक्वेंस को एम्पलीफाई या उसको डिटेक्ट कर सकते हैं, वो 1990 में हुआ था। 1991 में RT-PCR is developed using a single thermostable polymerase RTTH facilitating diagnostic test for RNA virus. 1991 में RT-PCR real time PCR जो कि वायरस के आरएनए से जो डीएनए तैयार किया जाता है उसको सबसे पहले डेवलप किया गया था 1991 में, जो कि कई वायरल डिजीज जो है उसको डिटेक्ट करने में काम में आजकल आता है। और सबसे ज़्यादा आजकल RT-PCR का कोरोना काल के अंदर जितने भी टेस्ट हो रहे हैं वो ऑथेंटिक टेस्ट RT-PCR के द्वारा किए जाते हैं। तो इसको सबसे पहले 1991 में इसको डेवलप किया गया था। उन्नीस सौ तिरानवे में डॉक्टर कैरी मुलिस को जो है माइकल स्मिथ के साथ जॉइंट जो है केमिस्ट्री के अंदर इनको PCR टेक्नोलॉजी में नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया।
अब PCR के अंदर मुख्य आवश्यकता क्या होती है, रिक्वायरमेंट्स क्या होती हैं? इसमें ये रिएक्शन मिक्सचर कहलाता है। ये जो जितने भी हैं इनको रिएक्शन मिक्सचर मिक्सचर कहते हैं या पर, क्रियात्मक मिश्रण कहा जाता है, जिसमें मैग्नीशियम क्लोराइड होता है पाँच से पॉइंट पाँच से दो पॉइंट पाँच मिलीमोल। इसमें एक बफर यूज़ किया जाता है जो कि पीएच को 8.3 और 8.8 के बीच में उस विलयन को जो है इतनी पीएच रखता है बफर जो है उसके अंदर। और डीएनटीपीज का मतलब डीऑक्सी न्यूक्लियोटाइड ट्राइफॉस्फेट्स, जो न्यूक्लियोटाइड्स हैं वो करीबन इसमें डाले जाते हैं 20 से 200 माइक्रोमोल। आरएनए प्राइमर्स इसमें यूज किए जाते हैं जो 0.1 से 0.5 माइक्रोमोल तक इनकी मात्रा होती है इस मिक्सचर में। और डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम जो है इसके अंदर 1 से 2.5 यूनिट इसमें इस्तेमाल किया जाता है। और टारगेट डीएनए, जिस डीएनए या टेम्पलेट डीएनए, जिस डीएनए को हमारे को सीक्वेंसिंग करनी है, जिसकी कॉपी हमें बनानी है, वो एक माइक्रोग्राम तक इसमें काम में लिया जाता है। ये पूरा रिएक्शन मिक्सचर कहलाता है। इसे हम बार बार हम रिएक्शन मिक्सचर के बारे में इसके इसको चर्चा करेंगे। अब इसमें PCR में क्या क्या स्टेप्स होते हैं देखिए। सबसे पहला स्टेप एक्चुअल में PCR क्या है? PCR में इसको थर्मल साइक्लर भी इसलिए बोलते हैं, थर्मोसाइक्लर, क्योंकि इसके अंदर अलग अलग टेम्परेचर को साइकिल किया जाता है या चक्र किया जाता है। सबसे पहले टेम्परेचर को एक मिनट के लिए तिरानवे से पचानवे डिग्री सेल्सियस किया जाता है उस मशीन के अंदर ही, जिसे हम डीनेचुरेशन कहते हैं, जिसमें डीएनए स्ट्रैंड सेपरेट हो जाते हैं। एनीलिंग का मतलब होता है जोड़ना या ज्वाइनिंग करना या ऐड करना। तो एनीलिंग एनीलिंग के जो है ये करीबन 50 से 55 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर मतलब 45 सेकंड के लिए किया जाता है। मतलब इस टेम्परेचर के बाद में वो मशीन अपने आप ही इस टेम्परेचर को 50 से 55 डिग्री कर देती है। ये वेरिएशन जो है टेम्परेचर का अलग अलग सैंपल के हिसाब से है कि भाई कि, किसी सैंपल में 50 डिग्री हो सकता है तो किसी में 55 डिग्री हो सकता है। इसी तरह से जब वो एनीलिंग हो जाती है, आरएनए प्राइमर जुड़ जाता है, उसके बाद में जब चेन को लंबा किया जाता है उससे इलोंगेशन कहते हैं। मतलब डीएनए की चेन को लंबा करने का प्रोसेस इलोंगेशन या एक्सटेंशन, इसको एक्सटेंशन भी कई जगह आपको लिखा हुआ मिलेगा। तो ये इलोंगेशन, इसमें टेम्परेचर जो है 70 से 75 डिग्री सेल्सियस की जरूरत पड़ती है और करीबन एक से दो मिनट तक ये प्रोसेस चलता है। तो एक साइकिल को पूरा होने में करीबन दो से तीन से चार मिनट का टाइम लगता है और इस तरह की 30 से 40 साइकिल इसमें चलाई जाती हैं। तो अब अपने एक एक करके इसको ले लेते हैं कि कंपोनेंट्स ऑफ PCR के, PCR किन किन PCR में क्या क्या चीजें आवश्यक होती हैं, इसके घटक क्या हैं PCR के। इसमें सबसे पहला सबसे इंपॉर्टेंट घटक है डीएनए टेम्पलेट। डीएनए टेम्पलेट वो है जिस जो डीएनए की टारगेट सीक्वेंस है जिसको हमें एम्पलीफाई करना है। मतलब वो डीएनए जिसको हमें देखना है या जिसकी हमें कॉपी बनानी है उसे डीएनए टेम्पलेट या डीएनए टारगेट सीक्वेंस कहते हैं। और इसमें वो रीजन्स होते हैं या सेगमेंट्स होते हैं डीएनए के जिनको हमें एम्पलीफाई करना है या जिनकी संख्या बढ़ानी है, और इसी को हम टारगेट सीक्वेंस कहते हैं।
डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम इसमें दूसरा घटक है। ये डीएनए पॉलीमरेज जो है ये जो ये क्या करता है कि सीक्वेंशियली एड्स न्यूक्लियोटाइड, ये उन न्यूक्लियोटाइड्स को जो प्राइमर है, जो टेम्पलेट डीएनए स्ट्रैंड के ऊपर जो प्राइमर लगा होता है उसके थर्ड प्राइम ओएच पर जो है ये डीएनए पॉलीमरेज न्यूक्लियोटाइड्स को जोड़ता है, डीएनए Polymerase एंजाइम। तो the most और सबसे ज़्यादा काम में लिया जाने वाला जो डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम है वो है टेक डीएनए। टेक डीएनए का मतलब, टेक डीएनए पॉलीमरेज का मतलब थर्मस, ये थर्मस एक्वेटिकस एक जो थर्मोफिलिक बैक्टीरिया है जो कि बहुत अधिक टेम्परेचर पर सर्वाइव कर सकता है और अधिक टेम्परेचर पर इसकी स्थायित्व बना रहता है, इसका इसमें इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा पीएफयू डीएनए पॉलीमरेज भी आजकल बहुत काम में लिया जाता है, जिसे पायरोकोकस फ्यूरियोसियस नामक जो बैक्टीरिया है उससे इसको प्यूरिफाई किया गया है। इसको भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है इसकी हायर फिडेलिटी की, मतलब फिडेलिटी का मतलब इसकी विश्वसनीयता की वजह से, क्योंकि ये जो कॉम्प्लीमेंट्री न्यूक्लियोटाइड्स हैं उनको लगाने में इसकी बहुत एक्यूरेसी होती है। ये बहुत एक्यूरेसी के साथ डीएनए टेम्पलेट की जो टारगेट सीक्वेंस है उसके ऊपर न्यूक्लियोटाइड्स को लगाता है। और मैग्नीशियम आयंस इसके अंदर जो है the buffer act as a cofactor, इसमें मैग्नीशियम आयंस जो है वो कोफैक्टर का काम करते हैं डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम के लिए, और इस रिएक्शन के लिए इनका मैग्नीशियम आयन का बहुत आवश्यक रोल होता है। ये क्या क्या रोल होते हैं ये मैं अभी अगली स्लाइड में आपको बताता हूँ। इसमें प्राइमर्स, प्राइमर्स देखिए, आरएनए प्राइमर्स जो हैं ये सिंथेटिक डीएनए स्ट्रैंड्स होते हैं जिनमें करीबन 18 से 25 न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं, और ये 18 से 25 न्यूक्लियोटाइड्स कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं टेम्पलेट जो डीएनए स्ट्रैंड है उसके थर्ड एंड के, थर्ड प्राइम एंड जो है उसके कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं। और यहीं से डीएनए पॉलीमरेज जो है नए डीएनए का निर्माण इस प्राइमर के थर्ड एंड से ही शुरू करता है नए डीएनए का निर्माण, डीएनए पॉलीमरेज जो है। ये प्राइमर जो है दो तरह के होते हैं, two primers must be design, दो तरह के प्राइमर को डिजाइन किया जाना चाहिए PCR के लिए। एक तो होता है इसमें फॉरवर्ड प्राइमर और दूसरा होता है रिवर्स प्राइमर। तो फॉरवर्ड प्राइमर जो है वो एंटीसेंस जो स्ट्रैंड है, एंटीसेंस स्ट्रैंड के थर्ड प्राइम एंड पर जो आ, काम करता है वो फॉरवर्ड प्राइमर होता है, और जो कि सेंस स्ट्रैंड के जो थर्ड एंड पर जो काम करता है उसे रिवर्स प्राइमर कहते हैं। और अगर if we we consider the sense strand, अगर हम सेंस स्ट्रैंड को फाइव थ्री जो स्टैंड स्टैंड है उसे एक जीन को अगर हम उसको मानते हैं तो फॉर डिजाइनिंग प्राइमर्स, तो उसकी प्राइमर की डिजाइनिंग के लिए then forward primer is the beginning of the gene. तो ये जो फॉरवर्ड प्राइमर है ये यहाँ से इसकी जीन की जो है शुरुआत होगी और and the reverse primer is the reverse complement of the third end of the gene. तब ये रिवर्स जो प्राइमर है वो रिवर्स कॉम्प्लीमेंट होगा थर्ड एंड पर जीन के। ये देखिए ये प्राइमर है जो कॉम्प्लीमेंट्री ये ये एक टार एक डीएनए टेम्पलेट है और ये इसका जो है प्राइमर है कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस के, मतलब एक न्यूक्लियोटाइड के अंदर ही जो इसके अंदर सीक्वेंस है इसकी, तो ये इसका एक प्राइमर है। ये देखिए इस तरह से ये जो एंटी सेंस स्ट्रैंड है इसके ऊपर तो ये रिवर्स प्राइमर है और ये एंटी सेंस स्ट्रैंड है जिसके थर्ड एंड पर जो है ये फॉरवर्ड प्राइमर लगा हुआ है। इस प्राइमर पर यहाँ डीएनए पॉलीमरेज काम करेगा और इसमें ये देखिए थर्ड एंड पर ये प्राइमर लगा है इसके सेंस स्ट्रैंड पर और ये फाइव टू थ्री डायरेक्शन के अंदर यहाँ इसमें जो है डीएनए पॉलीमरेज यहाँ आकर के ऐड होगा और इस इसमें आगे नए डीएनए स्ट्रैंड का निर्माण करेगा। प्राइमर डिजाइन, प्राइमर को डिजाइन कैसे किया जाता है देखिए, primer should be bind to template with good specificity and strength. मतलब जो प्राइमर है वो डीएनए टेम्पलेट पर एक विशेष बहुत अच्छी विशेषता और बल के साथ उसको जुड़ना चाहिए। If primers do not bind to correct template, अगर मान लो प्राइमर सही टेम्पलेट से अगर नहीं जुड़ा तो ये गलत जो है सीक्वेंस जो है डीएनए की उसको एम्पलीफाई करता रहेगा। तो ये इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसकी स्पेसिफिसिटी या विशेषता जो है वो बहुत अच्छी होनी चाहिए। और एक ऑप्टिमल जो प्राइमर सीक्वेंस है या जो अप्रोप्रिएट प्राइमर प्राइमर कंसंट्रेशन है कंसंट्रेशन है वो किसी भी PCR की एफिशिएंसी मतलब दक्षता और उसकी विशिष्टता जो मैक्सिमम अत्यधिक विशेषता के लिए बहुत जरूरी है। तो प्राइमर अगर सही होगा तो आपके जो बनने वाले नए डीएनए स्ट्रैंड है या जो जिस टारगेट डीएनए सीक्वेंस को आपको एम्पलीफाई करना है वो तभी सही हो पाएगा अगर आपका प्राइमर का जो डिजाइनिंग है वो सही होगा। अब इस प्राइमर्स के अंदर क्या है कि इनके जो एंड है वहां पर जीसी मतलब ग्वानिन और साइटोसिन की जो जो ये जो इसके न्यूक्लियोटाइड्स हैं वो सीक्वेंस एंड पर जरूर होनी चाहिए। उसका कारण ये है कि देखिए जीसी के अंदर ट्रिपल बॉन्ड होता है, ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड होता है, तो ये इससे बहुत अच्छी तरह से जो टेम्पलेट पर जो है बहुत अच्छे से ये अटैच हो सकता है। इसकी वजह से अगर ए और टी होंगे तो वो थोड़े वीक, उसमें उसकी जो जुड़ाव है वो वीक होगा। तो इसलिए ग्वानिन और साइटोसिन अगर एंड पर होंगे तो वो सीक्वेंस जो है बहुत अच्छी तरह से अटैच हो जाएगी टेम्पलेट पर, और इसकी वजह से जो प्राइमिंग की जो एफिशिएंसी है वो बढ़ जाएगी क्योंकि stronger binding of G and C bases, क्योंकि जी एंड सी बेसिस की जो बाइंडिंग है, बॉन्डिंग है, वो बहुत स्ट्रांग होती है, इसलिए इसकी एफिशिएंसी या इसका जो दक्षता है वो बढ़ जाएगी। Run of three or more cytosine or guanine at the third end of primer should be avoided. मतलब तीन या तीन से ज्यादा सी और जी जो है थर्ड एंड पर प्राइमर्स के नहीं होने चाहिए, उनको अवॉइड करना चाहिए, उन, उन, उनसे बचना चाहिए। मतलब तीन या तीन से ज्यादा नहीं होने चाहिए इसके अंदर, क्योंकि दिस में प्रमोट मिस प्राइमिंग, ये मिस प्राइमिंग को जो है प्रमोट करता है। मिस प्राइमिंग का मतलब क्या होता है? Non specific binding to G or C rich sequences in the genome other than the target sequence. मतलब नॉन स्पेसिफिक बाइंडिंग, जो बिना विशेषता के जो बाइंडिंग होगी जी और सी की, वो इस रिच सीक्वेंस के अंदर जीनोम के अंदर हो जाएगी टारगेट सीक्वेंस के अंदर। इसलिए इसमें तीन या तीन से ज्यादा जी और सी नहीं होने चाहिए एंड पर प्राइमर के, एक या दो जी और सी ही होने चाहिए इसके प्राइमर के एंड पर, जिससे कि वो अच्छे से डीएनए टेम्पलेट के ऊपर बाइंड कर सके। न्यूक्लियोटाइड्स या डीएनटीपीज किसे कहते हैं? डीऑक्सी न्यूक्लियोटाइड ट्राइफॉस्फेट्स। ये वो न्यूक्लियोटाइड्स हैं, इनको ये बिल्डिंग ब्लॉक्स है। एक्चुअल में ये वो ईंटें हैं जिन्हें हमें चिन करके एक दीवार बनाना है, या दीवार किसकी बनानी है? नए डीएनए बनाना है। तो नए डीएनए बनाने के लिए ये सारे न्यूक्लियोटाइड्स उस रिएक्शन मिक्सचर में होने चाहिए, इसलिए इनको बिल्डिंग ब्लॉक्स भी कहते हैं। और ये जनरली कौन से होते हैं न्यूक्लियोटाइड्स? ये आपको पता ही है, डीएनए के अंदर जो होते हैं या आरएनए के अंदर होते हैं। एडिनिन है, गुएनिन है, साइटोसिन है, थाइमिन है, यूरेसिल है। तो ये सारे बिल्डिंग ब्लॉक्स कहलाते हैं। ये भी उस रिएक्शन मिक्सचर के अंदर होने चाहिए और इनकी मात्रा मैंने आपको पहले बताई कितनी मात्रा होनी चाहिए। मैग्नीशियम, मैग्नीशियम बहुत इंपॉर्टेंट है। मैग्नीशियम जो है, जो प्राइमर की एनीलिंग है, प्राइमर एनीलिंग का मतलब ये होता है कि प्राइमर का जुड़ना टेम्पलेट के ऊपर, ज्वाइनिंग, और टेम्पलेट का डीनेचुरेशन, इसका मतलब ये होता है कि टेम्पलेट जो डीएनए टेम्पलेट को जो पृथक किया जाता है अधिक तापक्रम पर, उसे डीनेचुरेशन कहते हैं। As well as enzyme activity, और उसके अलावा जो पॉलीमरेज एंजाइम है उसकी एक्टिविटी के लिए मैग्नीशियम की उपयुक्त मात्रा का होना बहुत आवश्यक होता है, मैग्नीशियम आयन का। तो अगर इसका मैग्नीशियम एक्सेस होगा तो एक्सेस में नॉन स्पेसिफिक एम्प्लीकेशन प्रोडक्ट्स का जो है बनेंगे। ज्यादा नहीं होना चाहिए मैग्नीशियम, ज्यादा होगा तो नॉन स्पेसिफिक मतलब अभी जो हमारे को नहीं चाहिए सीक्वेंस वो सीक्वेंस मिलने लग जाएंगी। और अगर लो मैग्नीशियम होगा तो जो हमें प्रोडक्ट चाहिए डिजायर्ड, मतलब जो हमारे को टारगेट सीक्वेंस का जो हमारे को एम्प्लीफिकेशन चाहिए वो कम मात्रा के अंदर प्राप्त होंगे। इसलिए इसकी मैग्नीशियम की उपयुक्त मात्रा ही उसके अंदर होनी चाहिए। अब इसका प्रोसीजर क्या है? अब प्रोसीजर में सिंपल है, इसके तीन मेजर स्टेप्स होते हैं PCR के।
Which are repeated for thirty और फोर्टी साइकिल, जिसे तीस या चालीस चक्रों के अंदर इसको पूर्ण किया जाता है। और this is done on an automated cycler. Automated cycler जैसे मैंने बताया थर्मोसाइक्लर या एक मशीन होती है जिसमें ये ऑटोमेटिक ये साइकिल चलती हैं, तीन साइकिल चलती हैं, वो कौन सी मैं अभी आपको बताऊंगा। Which can heat and cool, जिसमें अल्टरनेट क्या होता है, कभी हीट होता है, कभी कूल होता है, फिर हीट होता है। The tubes with the reaction mixture in a very short time. मतलब ये किस में होता है, वो एक ट्यूब्स होती हैं इसकी PCR ट्यूब्स जिनको कहा जाता है, उन उन ट्यूब्स के अंदर वो रिएक्शन मिक्सचर को डाल दिया जाता है और उसमें अल्टरनेट जो है उसको अधिक तापक्रम या कम तापक्रम और फिर वापस अधिक तापक्रम पर उसको चलाया जाता है। इसे हम ऑटोमेटेड साइक्लर के अंदर यूज करते हैं या ऑटोमेटेड ऑटोमेटिक मशीन एक जो जिसे PCR मशीन कहते हैं उसके अंदर चलाते हैं। और in a very short time, very short time जैसे मैंने बताया था, एक करीबन तीन से चार मिनट के अंदर एक साइकिल कंप्लीट होती है। इस साइकिल में देखिए सबसे पहले क्या होता है, डीनेचुरेशन एट 94 डिग्री सेल्सियस। सबसे पहले इसके अंदर ड्यूरिंग the heating step, ये पहला स्टेप है इसका डीनेचुरेशन। इसमें रिएक्शन मिक्सचर जो आपने PCR ट्यूब्स के अंदर जो डाला है उसे चौरानवे डिग्री तक एक मिनट के लिए उसको गर्म किया जाता है, जिससे डीएनए के जो टेम्पलेट्स हैं, डबल हेलिक जो स्ट्रैंड्स हैं, वो सेपरेट हो जाते हैं एक दूसरे से। Now each strand act as template for synthesis of complementary strand. अब जो ये टेम्पलेट बने हैं, सेपरेट हुए हैं, अब ये नए कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड्स को बनाने में काम में लिया जाएंगे। तो पहले स्टेप के अंदर क्या होता है, चौरानवे डिग्री से टेम्परेचर दिया जाता है, जिससे कि डीएनए के स्ट्रैंड्स सेपरेट हो जाएं।
डायग्रामेटिक दिखा।
देखता हूँ तो ये डीनेचुरेशन का प्रोसेस है जिसमें बानवे से चौरानवे डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर दिया जाता है, जिसमें डीएनए जो डबल स्ट्रैंड है मेल्ट हो जाता है और इससे डबल, ये देखिए ये तो डीएनए का डबल हेलिकल स्ट्रक्चर है, डबल स्ट्रैंड्स है, और टेम्परेचर 92 डिग्री सेल्सियस देने पर ये दोनों स्ट्रैंड्स सेपरेट हो जाते हैं। इसमें इसे डीनेचुरेशन बोलते हैं। ये देखिए heat causes DNA strands to separate, मतलब गर्म गर्म करने से ये दोनों डीएनए स्ट्रैंड्स एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। ये देखिए पहले स्टेप में डीनेचुरेशन चौरानवे डिग्री सेल्सियस पर ये दोनों स्ट्रैंड्स एक दूसरे से सेपरेट हो गए। दूसरा स्टेप है एनीलिंग। एनीलिंग का मतलब होता है ज्वाइन, ज्वाइनिंग या जोड़ना। जो इसके लिए अब चौरानवे डिग्री से मशीन क्या करेगी, उस आ, उसका टेम्परेचर चौपन डिग्री पर नीचे गिरा देगी, ठंडा कर देगी, मतलब चौपन डिग्री सेल्सियस पर कर देगी। और इस कूलिंग के अंदर जो है अब रिएक्शन मिक्सचर में जो चौपन डिग्री सेल्सियस था इसमें अब हाइब्रिडाइजेशन होगा, हाइब्रिडाइजेशन या एनीलिंग होगी। इसका मतलब ये होता है कि इसके अंदर जो प्राइमर थे, जो हमने रिएक्शन मिक्सचर में प्राइमर डाले थे, वो अब इसके साथ डीएनए टेम्पलेट के जो टारगेट सीक्वेंस है जिसको हमें एम्पलीफाई करना है उनके साथ ये जुड़ जाएंगे टेम्पलेट के साथ प्राइमर्स।
तो the length and GC content, मतलब उसकी लंबाई, प्राइमर की लंबाई और उसके अंदर जीसी कितने हैं, जीसी मतलब ग्वानिन और साइटोसिन कितने हैं, उसके कंटेंट कितने हैं, should be sufficient for stable binding with template. उनकी संख्या जो है पर्याप्त होनी चाहिए स्थायी बाइंडिंग के लिए, स्थायी जुड़ाव के लिए। इसको एनीलिंग बोलते हैं। अब ये देखिए एनीलिंग क्या है, 50 से 70 डिग्री अलग अलग dependent on the melting temperature of the expected duplex. मतलब ये 50 से 70 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर हो सकता है एनीलिंग के लिए। अलग अलग जो डीएनए है या टेम्पलेट्स हैं उनके लिए अलग अलग इसका टेम्परेचर होता है और परिस्थितियों पर भी डिपेंड करता है कि आप कौन सी परिस्थिति के अंदर ये PCR का काम कर रहे हैं, तो उसमें इस, उसके अकॉर्डिंग टेम्परेचर को सेट किया जाता है। और इसमें प्राइमर्स जो है, ये देखिए ये प्राइमर्स है, ये रिवर्स प्राइमर है जो कि सेंस स्टैंड पर है, और एंटी सेंस पर जो है ये फॉरवर्ड प्राइमर है जो थर्ड एंड से जुड़ा है, फाइव टू थ्री एंड, और इधर ये थर्ड एंड पर जुड़ा है रिवर्स प्राइमर। तो इस तरह से ये प्राइमर इस डीएनए टेम्पलेट पर जुड़ जाते हैं, इससे एनीलिंग बोलते हैं या ज्वाइनिंग बोलते हैं इसको। इसके लिए टेम्परेचर 50 से 70 डिग्री सेल्सियस पर कम करना पड़ता है। चौरानवे से डीनेचुरेशन में तो चौरानवे तक हो जाता है टेम्परेचर, इसके अंदर उस टेम्परेचर को कम किया जाता है। ये देखिए ये एनीलिंग है जिसमें primers bind to template sequence, जिसमें प्राइमर बाइंड हो जाते हैं। Taq polymerase recognise double stranded substrate. अब इस जैसे ये एनीलिंग हुई, ये एनीलिंग में जैसे देखिए ये इसके अंदर प्राइमर्स इसमें जुड़े, अब ये जो टेक पॉलीमरेज है यहाँ टेक पॉलीमरेज आकर के जुड़ जाएगा इसमें। ये एनीलिंग है, देखिए चौपन डिग्री सेल्सियस पर एनीलिंग हुई और ये थर्ड एंड पर हुआ। ये सेंस स्टैंड है, ये जबकि एंटी सेंस स्टैंड है जिसमें फॉरवर्ड प्राइमर जुड़ा है, ये रिवर्स प्राइमर है। तो थर्ड एंड पर ये फाइव टू थ्री डायरेक्शन के अंदर ये जाए, यहाँ टैक पॉलीमरेज जुड़ेगा और यहाँ आकर के नए डीएनए डीएनए की सीक्वेंस तैयार। एक्सटेंशन का मतलब होता है एक्सटेंड होना या एलोंगेशन, इसको एलोंगेशन भी बोलते हैं, जो कि बहत्तर डिग्री सेल्सियस पर होता है। अब टेम्परेचर को, उस मशीन का टेम्परेचर क्या हो जाएगा, 45 सेकंड चौपन डिग्री सेल्सियस पर रखने के बाद में एक मिनट के लिए बहत्तर डिग्री सेल्सियस पर इस रिएक्शन मिक्सचर को गर्म किया जाता है। और इस गर्म, यहाँ अब गर्म करने पर टेक पॉलीमरेज जो है वो इसमें काम करेगा, क्योंकि टेक पॉलीमरेज जो है गर्मी सह सकता है ये एंजाइम, और गर्मी इस टेम्परेचर पर ही बहुत, ये इसका आइडियल टेम्परेचर है, इस टेम्परेचर पर ये अच्छे से काम करेगा। और ये प्राइमर पर जुड़ेगा, प्राइमर के थर्ड एंड पर जुड़ेगा, और वहां पर फिर ये न्यूक्लियोटाइड्स जो हमने रिएक्शन मिक्सचर में डाले थे उन न्यूक्लियोटाइड्स को इन प्राइमर्स के साथ जोड़ करके और उस टेम्पलेट डीएनए के ऊपर नया स्ट्रैंड बनाने का कार्य प्रारंभ कर देगा। अब चूंकि इसमें डीएनए नया जो स्ट्रैंड बन रहा है वो लंबाई में बढ़ रहा है, इसलिए इसे एक्सटेंशन बोलते हैं।
या इलोंगेशन बोलते हैं। ये देखिए एक्सटेंशन है जिसपे टेम्परेचर जो है 72 डिग्री सेल्सियस दिया है। इसका जो टाइम है करीबन पॉइंट पाँच से तीन मिनट तक का है। ये डिपेंड करता है अलग अलग डीएनए टेम्पलेट्स पर। और DNA polymerase binds to the annealed primers and extend DNA at the third end of the chain. तो ये देखिए ये ये प्राइमर है, आरएनए ये प्राइमर, ये इस प्राइमर पर ये टैक पॉलीमरेज इसके अंदर जुड़ा है एक्सटेंशन में। अब ये ये न्यूक्लियोटाइड्स हैं, ये डीएनटीपीज हैं जो रिएक्शन मिक्सचर के अंदर जो एडिनिन है, साइटोसिन है, गुएनिन है, तो ये न्यूक्लियोटाइड्स अब इस टैक पॉलीमरेज से यहाँ इस अपने जो कॉम्प्लीमेंट्री है इस डीएनए टेम्पलेट के कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस पर जुड़ेंगे। अगर यहाँ ए है तो यहाँ टी जुड़ेगा, यहाँ सी है तो यहाँ जी जुड़ेगा, यहाँ जी है तो यहाँ सी जुड़ेगा। इस तरह से ये नया डीएनए टेम्पलेट इसके ऊपर इस डायरेक्शन में बनेगा। और ये फॉरवर्ड जो प्राइमर है जो एंटी एंटीसेंस स्ट्रैंड पर बना है, ये इस साइड में नया डीएनए टेम्पलेट इसमें तैयार होगा। इस तरह से ये इसके अंदर चलती है। ये देखिए ये एक्सटेंशन है इसका थर्ड स्टेप का 72 डिग्री सेल्सियस पर। तो थर्ड एंड पर ये इसमें आ, ये प्राइमर के ऊपर ये टैक पॉलीमरेज यहाँ है जिसमें इसका इलोंगेशन होगा डीएनए का, और इधर इलोंगेशन होगा, जिससे क्या होगा कि ये देखिए ये एंटीसेंस स्ट्रैंड है और ये सेंस स्ट्रैंड है, तो इस तरह से इसका कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड ये तैयार हो गया और इसका कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड ये वाला तैयार हो गया। तो एक डीएनए से इसमें दो डीएनए बन गए एक साइकिल के बाद में। ये देखिए ये एक्सटेंशन का और एक प्रेजेंटेशन है जिसमें टैक पॉलीमरेज जो है प्राइमर्स को एक्सटेंड कर रहा है, डीएनए is replicated, DNA इसमें रेप्लिकेट कर रहा है, ये देखिए इसमें थर्ड एंड से, और इस तरह से ये एक्सटेंड करके इस तरह से नया डीएनए स्ट्रैंड बन गया। और ये इस जो एंटीसेंस जो स्ट्रैंड है जिसमें फॉरवर्ड प्राइमर काम कर रहा है, ये यहाँ इस डायरेक्शन के अंदर ये चल रहा है। तो ये जो प्रोसेस है डीनेचरिंग, एनिलिंग और एक्सटेंडिंग, इसमें 30 साइकिल्स इसमें चलाई जाती हैं, 30 साइकिल रिपीट की जाती हैं। तो देखिए ये आ, मतलब जो दो डीएनए बन गए, एक डीएनए से टेम्पलेट पर, पुराने टेम्पलेट पर नए डीएनए बन गए और ये टैक पॉलीमरेज फ्री हो जाता है। फाइनल होल्ड किसे कहा जाता है? फाइनल होल्ड एक्चुअल में जब फर्स्ट थ्री स्टेप्स जब हो जाते हैं, 35 से 40 बार जब इसको रिपीट कर दिया जाता है, जिसके बाद में मिलियंस जो है या लाखों अरबों के अंदर जो बिल्कुल एग्जैक्ट कॉपीज बन जाती हैं टारगेट डीएनए की, उसके बाद में आ, उसके बाद में क्या होता है कि इसको होल्ड स्टेप किया जाता है। होल्ड स्टेप में क्या किया जाता है कि 72 डिग्री का जो एक्सटेंशन का जो टेम्परेचर है उसको सीधे ही 4 से 15 डिग्री तक नीचे डाउन कर दिया जाता है, कूल कर दिया जाता है। और इसको जैसे ही 4 से 15 डिग्री कूल करेंगे तो ये जितने भी आपके एम्पलीफाइड डीएनए थे उनका स्टोरेज हो जाता है, या एम्पलीफाइड डीएनए उनकी PCR या उनकी जो एम्पलीफिकेशन है वो रुक जाता है और ये स्टोरेज हो जाता है इसका। तो इससे फाइनल होल्ड बोला जाता है। फाइनल होल्ड का मतलब टेम्परेचर को बहत्तर डिग्री से सीधे ही 4 से 15 डिग्री सेल्सियस तक कूल कर देना, कम कर देना। अब PCR and exponential cycle, exponential cycle का मतलब ये है कि आ, क्योंकि दोनों स्ट्रैंड्स जो है उसकी कॉपीज बनती हैं PCR के अंदर, तो इसमें ये क्या होता है कि जैसे अगर मान लो एक कॉपी है किसी भी डिजायर जीन की, तो एक PCR साइकिल चलने के बाद में एक से दो कॉपी बनेंगी, दो से चार बनेंगी, चार से आठ बनेंगी, आठ से सोलह बनेंगी, इस तरह से ये सो ऑन, मतलब ये इस तरह से कंटिन्यू चलता रहता है, जिसमें करीबन 30-40 साइकिल के बन के बन होने के बाद में करीबन एक अरब से अधिक इसमें जो है मतलब one into ten raise to power nine तक जो है इसमें कॉपीज बन जाती हैं डीएनए की, टेम्पलेट डीएनए की, जो, जो हमारे को डीएनए चाहिए था, टारगेट डीएनए या सीक्वेंस डीएनए जो हमारे को चाहिए थी। ये देखिए, ये ओवरऑल जो है प्रिंसिपल क्या है PCR का कि इसकी एक कॉपी थी डीएनए की और PCR के बाद में उसकी बहुत सी अरबों कॉपियां इसकी तैयार कर दी जाती हैं 30 से 40 साइकिल के बाद में। तो अब ये इसका रिव्यू मैं एक बार फिर आपको बताता हूँ। सबसे पहला स्टेप डीनेचुरेशन, जो चौरानवे से पचानवे डिग्री सेल्सियस पर होता है, करीबन एक मिनट के लिए होता है। उसके बाद प्राइमर की एनीलिंग होती है, मतलब प्राइमर को जोड़ा जाता है, उसके लिए टेम्परेचर जो है पचपन से पैंसठ डिग्री सेल्सियस डिपेंड करता है अलग अलग डीएनए टेम्पलेट पर, ये करीबन 45 सेकंड के लिए होता है। एलोंगेशन ऑफ डीएनए तीसरा स्टेप है, या एक्सटेंशन जिसे बहत्तर डिग्री सेल्सियस पर किया जाता है, और ये करीबन पॉइंट पाँच से करीबन तीन मिनट तक का इसका ड्यूरेशन होता है। और टोटल इसकी साइकिल कितनी है, 25 से 40 साइकिल इसको चलाया जाता है PCR को, मतलब इसको 25 से 40 बार रिपीट किया जाता है। No target products are made until the third cycle, जब तक थर्ड साइकिल नहीं होगी तब तक कोई टारगेट प्रोडक्ट नहीं बनेगा। तो 30 साइकिल के बाद में अगर हम ऑलमोस्ट 30 साइकिल हम चला देते हैं तो उसमें करीबन एक अरब से अधिक इसकी टारगेट कॉपीज बन जाती है, one into ten raise to power nine. ये इतनी टारगेट एक डीएनए से करीबन एक अरब डीएनए हमें 30 साइकिल के बाद में, ये 30 साइकिल को करीबन 3 से 4 घंटे का वक्त लगता है, उसमें ये इतनी इतने डीएनए इसके अंदर बन जाते हैं। ये देखिए, ये इस तरह से PCR के अंदर ये साइकिल्स चलती हैं। सबसे पहले डीनेचुरेशन जो चौरानवे डिग्री सेल्सियस पर एक मिनट के लिए, उसके बाद एनिलिंग जिसे हम बाइंड कहते हैं पचपन डिग्री सेल्सियस पर, ये करीबन 45 सेकंड के लिए, उसके बाद में एक्सटेंशन या इलोंगेशन जो या जिसे
एक्सटेंशन बोलते हैं, इलोंगेशन बोलते हैं बहत्तर डिग्री सेल्सियस पर, जिसमें फाइनल में उसकी एक डीएनए से दो डीएनए बन जाते हैं, कॉपी बन जाती है। तो ये साइकिल करीबन 30 से 40 बार इसको दोहराया जाता है। और लास्ट में फाइनल होल्ड के अंदर टेम्परेचर को 4 से 15 डिग्री सेल्सियस तक डाउन कर दिया जाता है, जिससे स्टोर हो जाते हैं जितने भी नए डीएनए बने हैं। ये देखिए, ये पहला स्टेप है डीनेचुरेशन, जो करीबन चौरानवे डिग्री सेल्सियस पर एक मिनट के लिए ये होता है। इसमें डीनेचुरेशन में क्या होगा, ये जो डीएनए डबल स्ट्रैंड थे ये सेपरेट हो जाते हैं एक दूसरे से। दूसरे स्टेप के अंदर एनीलिंग होती है। एनीलिंग का मतलब ये होता है कि फाइव टू थ्री डायरेक्शन में जो ये आरएनए, ये जो प्राइमर यहाँ जुड़ा था, इस यहाँ पर ये इसका जुड़ाव होता है। एनीलिंग का मतलब ये टेम्पलेट डीएनए पर प्राइमर जुड़ता है। ये जैसे रिवर्स प्राइमर है, ये फॉरवर्ड प्राइमर है, ये सेंस स्टैंड है, ये एंटी सेंस स्टैंड है। तो ये जो प्राइमर्स हैं ये देखिए इस तरह से ये डीएनए टेम्पलेट पर जुड़ जाते हैं। इसे एनीलिंग बोलते हैं। ये करीबन 45 सेकंड होती है चौपन डिग्री सेल्सियस पर। और थर्ड स्टेप है इसका एक्सटेंशन। इसके बाद जब टेम्परेचर को बहत्तर डिग्री सेल्सियस किया जाता है तो इसके अंदर जो डीएनटीपीज थे, डीएनटीपी मतलब जो न्यूक्लियोटाइड्स हमारे जो हमने रिएक्शन मिक्सचर में डाले थे, अब ये टैक पॉलीमरेज या जो डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम है जो प्राइमर के ऊपर लगाया, ये यहाँ से न्यूक्लियोटाइड्स को ले लेकर के और इस टेम्पलेट डीएनए के ऊपर जोड़ता जाएगा, जिससे ये डीएनए की सीक्वेंस जो है बढ़ती जाएगी, डीएनए लंबा होता जाएगा और डबल हेलिकल डीएनए इसमें तैयार हो जाता है। तो एक डीएनए से इसमें लास्ट में दो डीएनए प्राप्त हो जाएंगे एक साइकिल के बाद में। अब इस डी इसकी PCR के एप्लीकेशंस क्या हैं, इसके उपयोग क्या हैं? तो सबसे पहली बात तो इसे आणविक जीव विज्ञान या मॉलिक्यूलर बायोलॉजी के अंदर इसका इस्तेमाल किया जाता है। जो जेनेटिक डिजीज रिसर्च है, जो मतलब जीन से संबंधित जो बीमारियां हैं उसको आइडेंटिफाई करने में, नए जीन्स को देखने में, और जैसे अगर कोई मान लो पैथोजेनिक डीएनए है किसी सैंपल के अंदर, पैथोजेनिक डीएनए का मतलब रोग फैलाने वाला कोई डीएनए, तो उसको PCR से उसको पहले उसकी संख्या बढ़ाई जाती है स्पेसिफिक प्राइमर लेकर के, और उसके बाद में उसकी प्रेजेंस को देखा जाता है डीएनए, पैथोजेनिक डीएनए को। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट इसकी एप्लीकेशन है। बाकी एप्लीकेशंस और एंथ्रोपोलॉजी, एंथ्रोपोलॉजी कहते हैं मानव जाति का जो विज्ञान है, मानव जाति के विकास का जो विज्ञान है, उसका इवोल्यूशन है जो मानव जाति का, उसकी स्टडी के लिए भी इस टेक्निक का यूज किया जाता है। Sequences of degraded ancient DNA, जो पुराना प्राचीन डीएनए था जो डिग्रेड हो चुका है, उसकी सीक्वेंसेस को भी इससे PCR के द्वारा ट्रैक किया जाता है और उसको एम्पलीफाई किया जाता है, उसकी संख्या बढ़ाई जाती है। With its exquisite sensitivity and high selectivity, इसकी जो एक्सिक्यूट जो संवेदनशीलता है इसकी PCR की, और हाई सेलेक्टिविटी का मतलब उसकी चयन क्षमता जो बहुत उच्च श्रेणी की चयन क्षमता होती है डीएनए टेम्पलेट की सीक्वेंस की। PCR has been used for war time human identification. तो जो लड़ाई युद्ध के समय जो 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 हमारे आर्मी के सोल्जर्स जो हैं या सैनिक जो मर जाते थे जिनकी आइडेंटिफिकेशन मुश्किल हो जाता था, उनकी आइडेंटिफिकेशन के लिए, उनकी पहचान के लिए PCR टेक्निक को यूज किया जाता है। और इसके अलावा विभिन्न अपराधों के अंदर, क्राइम लैब्स के अंदर, अपराधों के अंदर भी डीएनए सैंपल को जो है फोरेंसिक केसेस के अंदर इसका एम्पलीफिकेशन करने के काम में भी PCR को यूज किया जाता है। जैसे डीएनए फिंगरप्रिंटिंग है या किसी अपराधी के डीएनए सैंपल की जांच करनी है, उसको भी PCR से देखिए और एप्लीकेशंस क्या है PCR की, screening human DNA samples for mutations, मतलब मानव के जो डीएनए सैंपल है उनके अंदर म्यूटेशंस, म्यूटेशंस म्यूटेशन का मतलब होता है उत्परिवर्तन, कि उनके डीएनए या उनके जीन के अंदर क्या परिवर्तन हुआ है, या कौन सी जेनेटिक डिजीज जैसे थैलेसीमिया है या सिस्टिक फाइब्रोसिस है, उसका डिटेक्शन के लिए इसको यूज किया जाता है, स्क्रीनिंग की जाती है। और किसी भी वायरल डीएनए की उपस्थिति को डिटेक्ट PCR के द्वारा किया जा सकता है before it turns it to a killer, इससे पहले कि वो एक किलर वायरस बन जाए। जैसे कि अभी कोरोना काल चल रहा है, आप सबको पता है कि कोरोना जो है कितने लोगों को अब तक लील चुका है, तो इसकी प्रेजेंस भी इस PCR टेक्निक के द्वारा, आरटीपीसीआर टेक्निक के द्वारा ही की जा रही है। और PCR enables rapid application amplification of template DNA for screening of uncharacterized mutations. जो म्यूटेशंस हो रहे हैं, अभी आपको पता है कि जैसे वुहान वाला जो कोरोना था वो अलग कोरोना था, अब ब्रिटेन के अंदर जैसे अभी हाल ही के अंदर नाइजीरिया में, ब्रिटेन के अंदर जो नया कोरोना जो स्ट्रेन आया है, उस स्ट्रेन के अंदर क्या है, उसके अमीनो एसिड की जो सीक्वेंस बदली है, उसका वो जो उसमें उत्परिवर्तन हुआ है, म्यूटेशन हुआ है, उस उसको भी PCR के द्वारा ही बहुत तेजी से आराम से हम बहुत फास्ट उसको टेक्निक से हम देख सकते हैं या देखा गया है, उसी के द्वारा हम इसको डिटेक्ट कर रहे हैं रैपिड एम्पलीफिकेशन के द्वारा। Can obtain sequences from air. इसे देखिए, हम यदि कोई हम डीएनए किसी किसी के बाल से या किसी के ब्लड स्ट्रेन से या किसी के अस्थियों से, बोन से या अदर फॉरेंसिक स्पेसिमेन है, दूसरे या सीमेन है, वीर्य है, उससे सीमेन से भी हम उसको डीएनए को सेपरेट करके या कोई आर्कियोलॉजिकल साइट्स का मतलब यह है पुरातत्व की जो कोई साइट है वहाँ पर यदि कुछ किसी का कोई रिमेन सुरक्षित हुआ हुआ है पुराने समय का, उसको भी हम डिटेक्ट करके और इसको हम डीएनए की सीक्वेंस को बढ़ा करके एम्पलीफाई करके और उसको हम उसकी आइडेंटिफिकेशन हम उसका कर सकते हैं इस PCR टेक्निक के द्वारा। और PCR permits early diagnosis of malignant disease such as leukemia and lymphoma. Leukemia blood cancer जैसे है और लिम्फोमास जो है इसके इन बीमारियों को अर्ली डायग्नोसिस, इसका मतलब हम समय पर इसकी पहचान, जो ये मैलिग्नेंट का मतलब कैंसर जो होता है इसकी हम समय से पूर्व पहचान इस PCR के द्वारा हम कर सकते हैं। तो PCR assay can be perform directly on genomic DNA samples. DNA जो सैंपल्स हैं जीनोमिक उस पर डायरेक्ट जो है ये काम कर सकता है to detect translocation of specific malignant cells, in cancer वाली जो सेल्स है इनको पहचानने के लिए। And infectious agents like mycobacterium, anaerobic bacteria और वायरसेस। तो माइकोबैक्टीरियम या जो अवायवीय जो बैक्टीरिया है, अनॉक्सी बैक्टीरिया है या वायरसेस हैं या कोई और संक्रामक जो एजेंट्स हैं उनको पहचानने के लिए इस टेक्निक को यूज किया जाता है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए PCR polymerase chain reaction for site directed mutagenesis, इसका मतलब ये है कि इस तकनीक का जो उपयोग है आ, मतलब किसी डीएनए सीक्वेंस में हमें किसी नए न्यूक्लियोटाइड या किसी जीन को हमें लगाना है, इंट्रोड्यूस करना है उत्परिवर्तन को पैदा करने के लिए, या म्यूटाजन, इसको म्यूटाजेनेसिस कहते हैं, उत्परिवर्तन को उत्पन्न करने के लिए इस PCR टेक्निक का यूज किया जाता है। तो इसके द्वारा हम म्यूटेशंस उत्पन्न भी कर सकते हैं, इसके द्वारा हम उस डीएनए सीक्वेंस को बदल भी सकते हैं, उसमें एक किसी विशेष प्रकार का जीन या उसके अंदर न्यूक्लियोटाइड उसमें ऐड करके उस टारगेट जो हमारा सीक्वेंस है उस सीक्वेंस को हम बदल भी सकते हैं इसके द्वारा। और इसके अब PCR के लाभ क्या हैं, देखिए इसके लाभ ये है कि इसमें एक तो बहुत छोटे अमाउंट में डीएनए की, एक टेस्ट के लिए बहुत छोटे से डीएनए की जरूरत पड़ती है, बहुत बहुत स्मॉल अमाउंट जो है डीएनए का वो उससे काम हो सकता है। और रिजल्ट ऑब्टेन मोर क्विकली, इसमें रिजल्ट बहुत जल्दी हमारे को प्राप्त हो जाता है, बहुत तेजी से हमें प्राप्त हो जाता है। जैसे within one day for PCR, ये तो वन डे कह रहे हैं, आजकल तो तीन से चार घंटे के अंदर ही हम इसका रिजल्ट मिल जाता है हमारे को। Usually not necessary to use radioactive material, इसमें PCR के अंदर रेडियो एक्टिव मटेरियल जो है उसकी आवश्यकता नहीं होती इसके अंदर। और PCR is much more precise in determining the size of alleles, तो इसमें जो इसकी जो PCR जो है बहुत ज़्यादा कीमती है determining the size of allele, allele के साइज को डिटरमाइन करने के लिए, जो कि कई डिसऑर्डर्स या कई बीमारियों के लिए उसको जांचने के लिए बहुत आवश्यक होते हैं। PCR can be use to detect point mutation. देखिए पॉइंट म्यूटेशन होता है कि किसी डीएनए के एक पर्टिकुलर जीन के अंदर अगर कोई म्यूटेशन हो रहा है, एक पर्टिकुलर न्यूक्लियोटाइड के अंदर जो म्यूटेशन हो रहा है उसे पॉइंट म्यूटेशन कहते हैं। तो उस पॉइंट म्यूटेशन को भी PCR के द्वारा डिटेक्ट किया जा सकता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखिए एप्लीकेशन, जो PCR के एप्लीकेशंस हैं वो एक समराइज फॉर्म के अंदर है। सबसे पहले जैसे मॉलिक्यूलर आइडेंटिफिकेशन है या डीएनए की डीएनए की सीक्वेंसिंग है या जेनेटिक इंजीनियरिंग है, इसमें कैसे इसके एप्लीकेशंस हैं। मॉलिक्यूलर आर्कियोलॉजी का मतलब आणविक पुरातत्व विज्ञान के अंदर, मॉलिक्यूलर एपिडेमियोलॉजी का मतलब महामारी विज्ञान के आणविक अध्ययन के अंदर, मॉलिक्यूलर इकोलॉजी का मतलब पारिस्थितिकी विज्ञान जो है आणविक लेवल पर उसका अध्ययन करने के लिए, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के लिए, पहचान के लिए, किसी की पहचान करनी हो डिंगल डीएनए फिंगरप्रिंटिंग कहलाता है, या किसी जंतुओं का जो वर्गीकरण है वो उनके डीएनए के आधार पर हम कैसे कर सकते हैं, उस उसमें भी ये PCR काम आता है, जीनोटाइपिंग के अंदर काम आता है। प्रीनेटल डायग्नोसिस का मतलब होता है जन्म से पूर्व किसी का डायग्नोसिस करना, तो वो भी इसके द्वारा किया जा सकता है। म्यूटेशन, उत्परिवर्तन को देखा जा सकता है। नई जो दवाइयों की खोज है वो भी इस PCR के माध्यम से ही होती है। और जेनेटिक मैचिंग भी हम PCR के द्वारा ही करते हैं। या किसी रोग का, रोग कारक जो है पैथोजन, रोगजनक या रोग कारक है, उसको, उसकी पहचान भी PCR के द्वारा की जाती है। इसके अलावा डीएनए सीक्वेंसिंग में इसका उपयोग क्या होता है, बायोइन्फॉर्मेटिक्स में इसको यूज किया जाता है, जीनोमिक क्लोनिंग के अंदर इसका यूज किया जा सकता है, ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट जिसमें मनुष्य के जितने भी जीनोम है, जितने भी जीनोम का जो, जो उनको आइडेंटिफाई किया गया या सीक्वेंसिंग की गई है, उसमें भी PCR की मदद से किया गया है। इसके अलावा जेनेटिक इंजीनियरिंग के अंदर साइट डायरेक्टेड म्यूटेजेनेसिस का मतलब किसी एक पर्टिकुलर डीएनए के अंदर हम किसी को कोई परिवर्तन करना चाहते हैं तो वो उत्परिवर्तन कहलाता है, तो वो भी हम इसके द्वारा कर सकते हैं। इसके अलावा जीन एक्सप्रेशन स्टडीज जो है कि जीन के द्वारा क्या एक्सप्रेशन हैं वो भी हम PCR के द्वारा इसमें देख सकते हैं। ये देखिए, ये इसको थर्मो थर्मल साइक्लर भी कहते हैं, या ये PCR मशीन है जिसके अंदर ये कंप्यूटर साथ में जुड़ा हुआ है, और ये इस तरह की एक कॉम्पैक्ट मशीन होती है PCR की, थर्मो थर्मोसाइक्लर की। इसके अंदर देखिए ये जो ये इसमें ट्यूब्स हैं, ये ट्यूब्स कहलाती हैं, PCR ट्यूब्स कहलाती हैं। इन PCR ट्यूब्स के अंदर जो है रिएक्शन मिक्सचर को डाल दिया जाता है, जो मैंने आपको पहले बताया था, जिसमें मैग्नीशियम है या डीएनटीपीज हैं, डीएनए पॉलीमरेज हैं, प्राइमर्स हैं और टेम्पलेट डीएनए है, जो टारगेट डीएनए है, वो सारे इसके अंदर डाल करके इसको रिएक्शन मिक्सचर कहते हैं। और इसको इस तरह से डाल करके इसके अंदर और इस PCR के अंदर इसको डाल दिया जाता है और PCR ऑटोमेटिक जो है इसको सेट किया जाता है, कंप्यूटर के द्वारा सेट किया जाता है, जिससे ये 30 या 40 साइकिल जितनी भी हमारे को चलानी है उसको चलाने के बाद में हमें जब हम वापस इन ट्यूब्स को निकाल के देखेंगे तो इसके अंदर हमारे को अरबों की संख्या में हमारे को जो डीएनए चाहिए था, टारगेट सीक्वेंस जो चाहिए थी, वो हमारे को इसके अंदर प्राप्त हो जाती है। तो ये एक कंप्लीट PCR का प्रोसेस है। अब इसमें ये बहुत शॉर्ट में मैं आपको बता देता हूँ कि PCR कितने टाइप के होते हैं, बहुत प्रकार के होते हैं, इसमें बता देता हूँ। पहले टाइप का जो PCR है allele specific PCR, asymmetric PCR, assembly PCR या पॉलीमरेज साइक्लिंग असेंबली पीसीए भी इसको बोला जाता है, ये भी एक hot start PCR, in situ PCR जिसे आईएसएच बोला जाता है, inverse PCR, ligation mediated PCR जिसे एलएमपीसीआर भी बोलते हैं, multiplex PCR, methylation specific PCR जिसे एमएसपी बोलते हैं, नेस्टेड PCR, क्वांटिटेटिव PCR या जिसे क्यूपीसीआर भी बोलते हैं, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन PCR, आरटीपीसीआर। आज के टाइम में कोरोना काल में सबसे ज्यादा ये जो शब्द आपको सुनने को मिला होगा आरटीपीसीआर, इसके अंदर रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम जो है यूज में लिया जाता है और आरएनए से डीएनए को तैयार किया जाता है, मतलब उल्टी गंगा चलाई जाती है इसके अंदर, और उससे फिर जो है वो जो डीएनए जो रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन से जो डीएनए या कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए जो प्राप्त किया गया है उसकी एम्पलीफिकेशन करके उसकी हजारों लाखों अरबों कॉपीज उसकी तैयार की जाती हैं। तो ये आरटीपीसीआर कोरोना के डिटेक्शन में सबसे ज्यादा अभी इस समय काम में लिया जा रहा है। इस single cell PCR, thermal asymmetric interlaced PCR या जिसे टेल PCR बोलते हैं, ALU PCR, long PCR, APPCR या colony PCR, TAP PCR, digital PCR, overlap extension PCR, solid phase PCR, box PCR, competitive PCR या CPCR, consensus PCR, degenerate PCR, differential display PCR या जिसे डीडीपीसीआर बोलते हैं, forensic PCR, hair pin PCR, PCR ELISA, touch down PCR या step down PCR, mini primer PCR, race PCR, RAP PCR, vectorette PCR, universal fast walking PCR, variable number of tandem repeats या VNTR PCR, inter sequence specific PCR या जिसे आईएसएसआर PCR भी बोलते हैं। तो ये सारे PCR की टाइप्स थी अलग-अलग। और आप इस वीडियो को जो है ज़रूर आप देखिएगा, आप सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको और इस तरह के वीडियो चाहिए। और अगर आपको कोई इसके बारे में जानकारी अगर आपको और लेनी है तो आप मेरे को इसमें ज़रूर आप कमेंट कीजिएगा। और अगले वीडियो के अंदर मैं आपको इसकी डीएनए सीक्वेंसिंग या जीन सीक्वेंसिंग के बारे में आपको बताऊंगा। तब तक के लिए thank you and take care, धन्यवाद।